गाईज हम सभी को पता है कि इस तरकी जितने भी खाने वारी समान होती उन सभी के एक expiry date होता है और जब तक वो expiry date पार नहीं हो जाए तब तक यह समान खराब नहीं होती कि क्या होता है उन सभी सामान के साथ 100 दिनों के बाद क्या वो सारे सामान खाने लायक रहते हैं या फिर नहीं या फिर उन सारे सामान के साथ क्या होता है तो गाज यह रहे हमारे पास वो सारे सामान जिनको हम आज से 100 दिनों के लिए जमीन के अंदर डालने वाले हैं तो यहा यहां पर यह बटर बाइट की बिस्कीट इसको भी डालेंगे और यहां पर एक नमकीन की पैकेट यह रही और एक पारले बिस्की छोटा वाला और यह रहा एक पैकेट नमक तो गाइस नमक भी डालेंगे क्योंकि हो सकता है कि यह गर जाए मतलब जमीन के अंदर ही लेकिन फि किसान जैम इसको भी देखनें गाइस ये भी खराब हो जाता है खाने लाइक बजता है या फिर नहीं बजता है मतलब जितना भी यहाँ पर सामाने सब कुछ चेक करेंगे सौ दिनों के बाद तो यह रही किसान जैम और यहाँ पर एक हमारे पास मैंगो की स्लाइस यह रही तो चलिए गाइस जितनी भी सामाने डालते हैं इन साभी को एक गड़े के अंदर वह भी सौ दिनों के लिए और फिर देखते हैं कि क्या यह सारे सामान खाने लाइक बजते ह क्या फिर नहीं तो चलो गाइस सबसे पहले गड़ा को लेते हूं उसके बाद आप से मिलते हैं तो गाइस जार अब भी हम दोनों जन का हालत हो चुका है पुरा खराब अब भी यहां पर देखिए हमारा गड़ा हो चुका है पूरा रेडी यह करीब 3 feet तक हम लोग खोद दिये इस गड़े को और अब भी चलिए क्या करते हैं कि अपने सारे सामान को हमारा जीतना भी सामान था वो सभी सामान को इसके अंदर डालते हैं यह गया सबसे पहले टै और यह किसान कैचप यह देखिए और यह पारले जी बिस्कीट यह टोस्ट यह भी गया और यह कुछ प्लेज यानि चिप्स की पैकेट यह भी गया गाइस तो गाइस यहां पर देखिए हमने सारे सामान को इस गड़े के अंदर डाल लिया है और अभी क्या करते हैं इसमें से जित्ता भी मिट्टी निका लेती इसको इसके ऊपर डाल देते हैं मतलब यह पूरा ढग जाए और पता नहीं गाइस बारिस होगी या पिर क्या क्या होगा यह सारे मौसम में सर्वाइब कर पाएगा या नहीं तो चलो गाइस अब एक बार फिल से इस गड़े को खोदे थे अब भी क्या करते हैं इस गड़े को पूरा पाठ लेते हैं तो चलो मिट्टी डालते हैं इस गड़े में गाईज अब भी हमारा सारा चीज incomplete हो गया यहां पर जितनी सारी सामाती साब को इस जमिन के अंदर डाल दिया करें 3 feet अंदर और अभी हो सकता है कि बारिस का मौसम आ रहा है यहां पर ऐसा लग रहा है तो चलिए देखते हैं अभी बारिस होगी तो उसका भी पानी अंदर जाएगा हो सकता है तो पता नहीं वो सारे समान नमी की वज़े से खराब होगी या पिर जमीन के अंदर जो गर्मी होती उसकी व चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं कल किसी आउन नए वीडियो सा तब तक के लिए बाई